सोना व चांदी कब सस्ता होगा? सोने व चांदी की कीमतें बयालीस हजार रुपए के आसपास कब आएंगी? शादी के लिए सोना कब खरीदें? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव में। दोस्तों, यदि आपके भी मन में ऐसे सवाल उठ रहे हैं और आप इनका जवाब जानना चाहते हैं तो आज आप इस वीडियो को बिल्कुल आखिरी तक जरूर देखें। दोस्तों, मैं आप सभी को यकीन दिलाता हूं, आप सभी के मन में जो प्रश्न उठ रहे हैं उनके उत्तर इसी वीडियो में आपको मिल जाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। साथ ही रोजाना सोना व चांदी के ताजा भाव जानने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और यदि आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें। यदि आपको वीडियो पसंद नहीं आता है तो आप बिल्कुल डिसलाइक कर दें। दोस्तों, सबसे पहले आप इस ग्राफ में देखें, सोने के भाव जो है 2017 में उनतीस हजार छह सौ सड़सठ रुपए विदाउट जीएसटी थे, 2018 में इकतीस हजार चार सौ अड़तीस रुपए थे, 2019 में पैंतीस हजार दो सौ बीस रुपए थे, 2020 में सोने का भाव अड़तालीस हजार छह सौ इक्यावन रुपए हुआ, मतलब सीधे जो है सोना महंगा हो गया। उसके बाद आप देख सकते हैं सोने में महंगाई बरकरार रही। 2021 में भी सोने का भाव अड़तालीस हजार सात सौ बीस रुपए रहा। आपको बता दें ये भाव विदाउट जीएसटी है। ऐसे में देखा जाए तो 2021 में सोने का भाव तिरपन चौवन हजार रुपए तक गया है। साथ ही 2022 में देखा जाए तो वर्तमान समय में सोने का भाव चौवन हजार चार सौ रुपए से पचपन हजार रुपए इंक्लूडिंग जीएसटी चौबीस कैरेट का भाव चल रहा है। ऐसे में मेन आपका सवाल ये है कि सोना आखिर कब सस्ता होगा? नहीं ज्यादा चालीस बयालीस हजार रुपए ही सोने का भाव आ जाए। दोस्तों, मैं आप सभी को कोई झूठी आशा नहीं देना चाहता, लेकिन हाँ एक बात मैं आपको बताऊंगा, सोने की कीमतें ज्यादा से ज्यादा इस साल सैतालीस हजार रुपए तक आ सकती हैं। इसके नीचे आने की कोई उम्मीद फिलहाल नहीं जताई जा रही है। मैं व्यूज के लिए आपको ये नहीं कहूंगा सोने की कीमतें तीस हजार रुपए आ जाएंगी। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। और हाँ, यदि आप शादी के लिए सोना खरीदना चाहते हैं तो जब आपको लगे आपके बजट में सोना है, वैसे सोना तो महंगा ही है, लेकिन जब आपको लगे सोने व चांदी के दाम कुछ गिरे हैं तो आप सोना व चांदी खरीद सकते हैं। इसके लिए आप रोजाना सोने व चांदी के दाम पता करते रहना।